हलो फ्रेंड्स वेलकम टू SSC कोचिंग सेंटर दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे रीजिनिंग के सबसे इंपोर्टेंट प्रेशनों जो परिक्षा में पूछे गए हैं सभी प्रेशने वही हैं तो वीडियो को आंते तक जरू देखेगा चले स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहला प्रेशन है यदि किसी कूट में A, B, C को B, D, F लिखा जाता है तो D, E, F को कैसे लिखा जाएगा देखेए यहाँ पर कह रहा है A, B, C को क्या लिखा गया B, D, F मतलब A को लिखा गया है B, A को क्या लिखा गया है दोस्तों B, और B को क्या लिखा गया है D, B को लिखा गया है D, और C को यहाँ क्या लिखा गया है C को लिखा गया है F, तो इसमें जो रिलेशन बनेगा उसी रिलेशन से आप D, E, F को कैसे लिखा जाएगा आप पता कर लें के बाद में C आता है C के बाद D तो direct B का relation D से दिया गया C को बीच में मिस कर दिया एक alphabet अब C के बाद में दोस्तो D आता है और D के बाद में E आता है उसके बाद में F आता है C का relation F से दिया गया है यहां बीच में दो alphabet मिस किये गए है यहाँ पर कोई भी alphabet miss नहीं किया यहाँ एक miss किया गया यहाँ पर दो अब relation आपकी समझ में आ गया तो आप D, E, F का relation बना लेंगे D, E, और F का relation आप बना लेंगे सबसे पहले alphabet में कुछ भी miss नहीं किया A के just बाद में B आता है B लिखा गया उसी तरह से D के just बाद में E आता है तो हम E लिख देंगे अब यहाँ पर क्या करेंगे एक alphabet यहाँ miss किया गया तो एक alphabet यहाँ पर miss करेंगे E के बाद में क्या आता है F तो F को हम miss कर देंगे F के बाद में क्या आता है G तो हम G लिखेंगे यहाँ पर क्या किया है लाश्ट वाले में दो मिस किये गए है तो यहाँ भी दो मिस करेंगे F के बाद में दोस्तों क्या आता है जी आता है और जी के बाद में H आता है तो दो मिस कर दिये H के बाद में क्या था I तो हमने यहाँ पर relation बना लिया है E, G, I या आपकी प्रशन का आंसर होना चाहिए E, G, I, B option में दे रखाए या आपकी प्रशन का बिल्कुँ सही आंसर हो जाएगा किलिए रहे दोस्तों सभी को प्रशन किसी को कोई प्रवल्म नहीं होगी अब देखेंगे अगला प्रशन अगला प्रशन है एक बिसिष्ट कूट भासा में टेमपल को इस से कोड़ित किया गया है तो S, N, G को कै कोड़ किया जाएगा देखें इसको इस नंबर से कोड़ किया गया तो इसको किस से code किया जाएगा देखे यहाँ पर लिखते है T E M P L E यही तो दिया गया हमारे पास temple यह हमने लिख लिया इसका code क्या है इतना है तो इसको देखे ती का code दोस्तों देखे पहले अकसर का code पहले वाला होगा तो देखे यू और फिर F है फिर आपका N है Q है M है और F है यही तो code है हमने यह code लिख लिया अब आपको पता करना है इसका code S I N G का code पता करना है देखे यहाँ relation आपने बना लिया तो इसको बनाना मुश्किल फिल्पिल भी नहीं है देखे आप जब ध्यान से देखेंगे तो आपको क्या पता चलेगा कर T के बाद में जो alphabet आता है वो कौन सा होता है U तो जश्ट अगला वाला लिखा गया E के बाद में F आता है जश्ट अगला वाला लिखा गया तो उसी तरीके से जो भी यह संक्या है जश्ट उनके अगला वाला नंबर ले लेंगे तो S के बाद में क्या आता है आप जानते हैं T I के जश्ट आगे क्या आता है J N के जश्ट अगला वाला O आता है और G के जश्ट अगला वाला H आता है अब देखेंगे अगला प्रेशने अगला प्रेशने है दी गई स्रेंखला में अगली संख्या क्या होगी एक स्रेंखला दी गई है एक सीरीज दी गई है तीन, पांच, नो, सत्रा कॉश्चन मार्क यहां कॉश्चन मार्क की जगे पर क्या हैगा वो आपको बता देना है ठीक है देखिए बढ़ते हुए क्रम में है ठीक है कभी कभी क्या होता है कभी संक्या घटती है कभी बढ़ती है तो उसमें हम क्या करते हैं एक संक्या छोड़ करके relation मनाते हैं लेकिन जब बढ़ते हुए क्रम में है तो सीधा direct relation बनाएंगे देखी 3 से हो गया 5 3 से 5 हो गया मतल़ 3 में 2 जोड़ेंगे तो 5 5 से 9 हो गया 5 में आप 4 जोड़ेंगे तो 9 9 से 17 हो गया 9 में आप 8 जोड़ेंगे तो 17 होता है तो यहां पर हम कितना जोड़ें अब आपको बिल्कुल परिशानी नहीं होगी देखे 2 जोड़ा गया 2 का डवल 4 जोड़ा गया 4 का डवल 8 जोड़ा गया 8 का डवल 16 जोड़ेंगे ठीक है अब 17 में 16 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 33 हो जाएगा दी गई स्रेंखला में अगली संक्या क्या होगी देखिए एक स्रेंखला एक सीरीज है यहाँ पर मिसिंग नमबर है यहाँ पर कौन सी संक्या है कि यह आपको बताना है देखिए 3, 3 से हुआ 6 18, 22, 360 संक्या दोस्तों बढ़ रही है ये बात आप जानते हैं संक्या बढ़ रही है और बढ़ कुछ ज़्यादा ही रही है जैसे की 3 से होगिया 6 वैं 3 से होगिया 6 अगर मैं 3 का मल्टिप्राइज 2 से करूँ तो 6 होता है ठीक है 6 से हो रहा है 18 6 का मल्टिप्राइज अगर आप 3 से करेंगे तो 18 होता है ठीक है 18 से हो रहा है 72 अगर आप 18 का मल्टिप्राइज 4 से करेंगे तो 18, 4 के 72 होता है अब यहाँ पर देखी क्या हो रहा समझ ये प्रेश्नों को 2 से मल्टिप्राइज किया फिर 3 से क्या फिर 4 से क्या अब कितने से होगा भई 5 से होगा तो 72 कमल भई 5 से करेंगे कितना 360 होता है कि नहीं होता आप कर लिजे 5 दुने का 10 का 0 कैरी का 1 रहेगा 5 सत्य 35 और कैरी का बन कितना हो जाएगा 36 तो 360 होता है 2 कमल भ wet 5 से करेंगे 360 अब कितने से होगा दोस्तों यहां 2 से multiply हुआ यहां 3 से यहां 4 से यहां 5 से तो तो अब हो जाएगा सीधा सीधा 6 से, कर दीजे, 6 कमल पे 0 में करेंगे तो 0, 6 कमल पे 6 से करेंगे 36 का 6 कैरी का 3 रहेगा, 6 तरिक का 18 कैरी का 3, 21, तो 2160 आपके इस प्रेशने का क्या होगा सही आंसर और ये दे रखा है आपको पहले ही option में, तो उम्मीद करूँगा कि किसी को भी प्रेशने में यहां कोई भी समस्या नहीं होगी, प्रेशने थोड़ा अच्छा था, संक्या जादा बढ़ रही थी, लेकिन कोई बात नहीं, समझे में सभी को अच्छे से आगया होगा, अब देखेंगे हम अगला प्रेशने, अगला प्रेशने है, दीगे इस रेंकला है एक्या मन है अब देखी यहां पर मैं प्रेश्णि को जब स्वाल करूँगा दे पिछला कोशन था तो वो मल्टिप्राइब में चल रहा था लेकिन यह मल्टिप्राइब में बिल्कुल भी नहीं है ठीक है अब यह च्छे को मैं क्या लिख सकता हूँ दो का स्क्वेर पिलस दो लिख सकता हूँ एक्यावन को मैं क्या लिख सकता हूँ साथ का स्क्वेर पिलस दो भी साथ का स्क्वेर उनिन चास होता है पिलस दो कर देंगे एक्यावन एक्यावन एक्सो तेज को मैं क्या लिख सकता हूँ दोस्तों एक्सो तेज की मैं बात करूँ तो ग्यारे का स्क 69 में 2 जोडएंगे 171 हो जाएगा अब यहां पर किस संख्या का square आईगा यह बात है यहां 2 का आया यहां 3 का 4 का नहीं आया 5 का आया Sचिदे 5 के बाद 6 का नहीं आया 7 का तो संख्याओं को जब ध्यांเ से आप देखेंगे तो आपको क्या समझे कमाया कि यहाँ पर जो विसम संक्या है उनका चल रहा है विसम नहीं दोस्तो प्राइम नंबर इसको कहते हैं प्राइम नंबर ठीक है जो स्क्वेर चल रहा है वो चल रहा है स्क्वेर प्राइम नंबर का प्राइम नंबर को हिंदी में कहते हैं अभाज्य संक्या ठीक है अभाज्य स संग्धा दोस्तों कौन सी आती है 17 तो क्या करते सत्रा का स्क्वेर और सभी में दो पिलस किया गया है तो यहां भी पिलस करेंगे तो सत्रा का इसक्वेर स्कुर् ant कितना होता है 289 होता है उसमें दो चोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा two ninety one नेया पर को अगला प्रेशने है दी गई स्रेंख्ला में अगली संख्या क्या होगी एक चार नो सोला पच्चिस यहां पर क्या आएगा ठीक है अब देखिए यहां पर तो यह प्रेशने बिल्कुल भी कठिन नहीं कहूंगा मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा जो बच्चे बिल्कुल भी तयारी नहीं करते हैं उनके लिए ये कठन होगा लेकिन जो लोग तयारी करते हैं उनके लिए तो ये बिल्कुल भी कठन नहीं है देखे कैसे ये क्या है आप सीधा-सीधा कहेंगे एक का स्क्वेर ये है दो का स्क्वेर ये है तीन का स्क्वेर ये है चार का स्क्वेर ये है प बक्चे नएए ने तयारी करने से जोड़े हैं जिन्होंने बिल्गुल पढ़ाई ने की उनके लिए ये कठन होगा और किसी कह रहा हूं बना लीजे जो बच्चे खुद से प्रेश्ण को करना चाह रहे हैं कर लीजे जो बच्चे प्रेश्ण को खुद से करना चाह रहे हैं वो बच्चे प्रेश्ण को खुद से कर लीजे क्या अंसर आएगा मुझे बता दीजे हमें क्या करना है इस प्रेश्ण इकला में गलत संख्या हमको ग्याद करनी है इस सीरीज में क्या करना है कौन सी संख्या गलत होगी वो हमें बताना है अगली संख्या नहीं लिखते समय गलती हो कही है गलत संख्या लिखना था अगली संख्या लिख गया कोई बात नहीं ठीक है अब यहाँ पर 69 गलत है या अपस में multiply करते हैं 6 गुने 9 कितना होता है 6 निम 54 होता है और 54 में अगर आप एक जोड़ दें अपनी तरफ से तो यह 55 नहीं हो जाएगा ठीक है 55 अगली संख्या आपको मिल गई इन दोनों का multiply किया एक जोड़ा अगली संख्या मिल गई अब 55 लेंगे multiply करेंगे दोनों का 5 ग 12 एक जोड़ा एक जोड़ा यहां भी एक जोड़ा कितना हो जाएगा 13 तो हमको 13 मिल गया यहाँ क्या दे रखा है 5 अगली संग्या 5 दे रख्यी जब कि 4 आएगी तो गलत संग्या हमको पता करने थी गलत संग्या मारी कौन सी हो जाएगी 5 हो जाएगी पहला ओपसन तो मैं उम्मीद करूंगा सभी को प्रेश्ण अच्छे से समझे में आ गया होगा किसी को भी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद